नमस्कार, गुड आफ्टरनून सभी को, राम राम। कैसे हैं सभी? स्वागत है आपका एक बार वापस Dagur's यूट्यूब चैनल पर और REASONING की तड़कती भड़कती दुनिया में एक बार वापस अटक जाइएगा ठोक पटक कर। तो राम राम भैया सभी को, नमस्कार, गुड आफ्टरनून। अभिनव कैसा है बेटा? डॉक्टर कोमल नमस्कार, बहना कैसी हैं आप? ओके ओके भैया, आ गया भैया, आ गया। महेंद्र सैनी जयराम जी के बेटा, कांजी सैनी नमस्कार, नमस्कार। सीना चौधरी एच डी मूवीज नमस्कार भैया, राम राम, जयराम जी की, बिल्कुल बिल्कुल। सिम्मी चौधरी आ गई मैं, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा किया बेटा, आप आए बाहर आ गई, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। कतई जहर मामला, रवि कुमार शर्मा बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, नमस्कार, good morning. Akshi Joshi good morning, good morning, good afternoon. Yamini good afternoon. Ashok Jhakodia good afternoon बेटा। लक्ष्मी गौतम बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। तो भैया सभी लोग आ जाइएगा, जुड़ जाइएगा और घटना घटाने के लिए तैयार हो जाइएगा, ठीक है। तो भैया अपना जो सवाल चल रहा था प्रैक्टिस सेशन वाला ये है, और आपको बताना है यहां पर कि भैया इनमें से अलग कौन सा है। एक बार अपना नॉलेज बॉक्स खोलिएगा और अपने दिमाग को थोड़ी तीतरियों को दौड़ाइएगा और मौसम बनाने के लिए तैयार रहिए बेटा। देखो बहुत प्यारी बात है, और ये लो चलो। <clears throat> नींबू, सेब, संतरा, अंगूर अलग क्या है? Rahul R K good afternoon. Chambal घाटी का चीता, चीता भी पीता है, वाह चीते, शाबाश। Rahul sir okay, good afternoon Rahul. <clears throat> Sunil Kumar नमस्ते, नमस्ते, जयराम जी की। सभी लोग जुड़ जाएं, एक बार शेयर कर दीजिएगा अपने सभी प्यारे दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, और बेटा जो भी तुम्हारे आसपास भटक रहे हैं उन आत्माओं के साथ, सबके साथ। कृष्ण अच्छा, अशोक क्या कह रहे भैया, सिक्स पैक आगे क्या आप? <laughs> मजाक मत करे यार, अभी क्या आएंगे सिक्स पैक यार, अभी तो स्टार्ट हुआ है मामला, अब आएंगे। <clears throat> अच्छा आंसर आ चुका है धीरू रॉय, ओके भैया, ए ऑप्शन, ए ऑप्शन नींबू, बहुत बढ़िया अक्षी, शाबाश। यामिनी वैष्णव सेब, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, ए ओके सेब इसने दे दिया है, बहुत बढ़िया। अरे यार आंसर ठीक दीजिए आप, ऐसे कैसे क्या करते हैं यार। यामिनी का भी ए आ रहा है, नींबू आ रहा है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, पता नहीं कौन सी साइंस लगा रहे हैं यार ये। <clears throat> ए बहुत अच्छे बहुत अच्छे, राहुल सही है, बस यही आंसर आ रहा है क्या सर? सारे टिपोकड़े हैं, बिल्कुल रवि, सारे के सारे टिपोकड़े हैं, लेना देना कुछ भी नहीं है, बस टीपना इनका काम है, घटना घटाना इनका काम है, कुछ भी नहीं है। जाकर साहब <clears throat> बहुत अच्छे। कोबरा डिफेंस एकेडमी जयराम जी की मेरे प्यारे भाई, कैसे हैं आप? सुनील कुमार डी, आशा शर्मा नमस्ते बेटा। देखो भैया आंसर जो होगा वो होगा इसमें सेब। क्यों? क्योंकि जो नींबू है, संतरा है और अंगूर है, ये सभी रसदार है, इनमें से रस निकलता है, पर ये गुदादार है, गुदादार। सेब एक गुदादार फल है, बाकी सब में से रस निकलता है। लॉजिक रीजनिंग का ये कहता है। अब तुमने कौन सी साइंस घुसेड़ दी, कोई साइट्रिक टाइट्रिक अम्ल घुसेड़ दिया हो तो वो बात अलग है बेटा। बात समझ में आ रही है क्या? देखो बेटा अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहां देखिए बहुत प्यारा प्रश्न है, इसे देखने की कोशिश कीजिएगा, मजा आ जाएगा। <clears throat> पांच ग्यारह सत्रह तेईस इकतीस, अगला क्या होगा भाई की सौगन खोपड़ियां घूम जाएगी तुम्हारी। देखो पांच है, ग्यारह है, सत्रह है, तेईस है और इकतीस है। अगला कॉन्सेप्ट क्या होगा फटाफट मुझे बताएं, उसके बाद में घटना घटाएं। चलो अगला वर्ड क्या होगा, यहां से अगला वर्ड क्या होगा? <coughs> अच्छा जी, सीना चौधरी कह रही है कि सर जी सबको खाते हैं, नींबू का पानी पीते हैं। बहुत अच्छी बात है, नींबू का पानी पीते हैं। संतरा का पानी नहीं पीती क्या बेटा कभी कभी? वो भी पिया कर। <clears throat> कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आ जाओ। आंसर बताओ यार, इंटेलिजेंट वो तुम लोग क्या यार घटना घटाने के लिए तैयार रहते हो, फिर भी मतलब बेइज्जती वाले काम कर रहे हो। आंसर अब तक तो आ जाना चाहिए था, स्पीड का काम है यार। चलिए फटाफट देखो हुआ क्या, यहां पर मैं आपको बताता हूं। यह सारा कॉन्सेप्ट वैसे तो बेटा यहां पर आपको एक प्राइम नंबर आपको नजर आ रहा है, अभाज्य संख्या आपको यहां पर नजर आ रही है। अब अभाज्य संख्या क्या है? हेलो मिस्टर एंड्रॉइड, ओके। अभाज्य संख्या यहां है तो बेटा अभाज्य संख्याओं का जो क्रम होता है तो पहली पांच सात होती है, सात के बाद ग्यारह, ग्यारह के बाद तेरह, तेरह के बाद सत्रह, सत्रह के बाद उनतीस, उन्नीस, उन्नीस के बाद तेईस, तेईस के बाद क्या होता है बेटा उनतीस, और उनतीस के बाद ये इकतीस है, इकतीस के बाद में अभाज्य संख्या क्या आती है सैंतीस, और सैंतीस के बाद में क्या आता है इकतालीस। तो देखो <clears throat> जो अभाज्य संख्या है वो इसमें से एक छोड़कर एक आ रहा है, तो अपना जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्टी वन, यानी एक छोड़कर एक लिख रखा है, इसमें अभाज्य संख्या है प्राइम नंबर। बात समझ में आया या नहीं आया? मोनिका शर्मा गुड आफ्टरनून बेटा, how are you? <clears throat> अच्छा मोनिका, आज तो आपका पेपर था शायद जीडी का, I think, कैसा गया? हो गया कि अब होगा? अब तक तो हो चुका होगा ना यार। <clears throat> ठीक है, तो D is the right option, 41 is the right answer. चलिए आगे चलिए और आगे मौसम बनाइए फटाफट। भाई रे रेट को 912 लिखा जाता तो यूएएम को क्या लिखा जाएगा? फटाफट खेल जाओ, मौसम बना दो, खेल दो मीटर इसका, आग लगा दो आग। हम कह रहे हैं सवाल चीख चीख कर बोलेगा भाई साहब मेरा उत्तर यह है, बस तुम भचीड़ लगा दो। <clears throat> हो गया, ओके। कैसा गया बेटा? <coughs> रीजनिंग कैसी थी ये बता। Ansh Rajput okay, Asha Sharma yes sir, ठीक है। यहां क्या है, आर ए टी रेट को 912 लिखा जा रहा है भैया। R A T rate, rate यानी चूहा, और इसे लिखा जा रहा है 912। How can it be possible? Logic लगाओ, कोडिंग और डिकोडिंग मैंने पढ़ाया था, पढ़ाने में एक ये भी तरीका मैंने आप लोगों को बताया था बेटा, आप लोग भूल गए हैं। आर का नंबर 18, इसका 1 और इसका 20, 18 का 8 और 1 9 जोड़ देंगे 9, एक का एज इट is, 2 का 2 और 0 2। सिंपल सा लॉजिक लगा रखा है, अब तक आंसर आ जाना चाहिए था। शाबाश, सबका आ चुका। तो यू ए एम यहाँ है, तो बेटा 21 1 और ये 13, 2 और 1 3, 1 3 और 1 4, 3 1 4, 314 is the right answer, D is the right option. क्या मैं समझा पा रहा हूं? <clears throat> बिल्कुल, थैंक यू मोनिका। और बिल्कुल आंसर आ गया अशोक का, अभिनव देव बहुत बढ़िया बेटा, और अशोक, आशा शर्मा, अशोक कुमार जाकोडिया, रवि कुमार बहुत बढ़िया। अरे अशोक भाई देख लिया देवता, तेरा आंसर देख लिया मेरे लाल मेरे पीले, इतनी बार मत मैसेज डाला कर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सवाल क्या कह रहा है। ओह माय गॉड बेटा, टाटा को पापा लिखा जाता है, बताओ टाटा को पापा लिख रहा है, बहुत अच्छी बात है। तो भैया किसे क्या, टाल्क को क्या लिखा जाएगा? फटाफट आंसर फटाफट बताएं। अक्षी तेरा क्वेश्चन बेटा बैठा ही नहीं, मेरे से तो खोपड़ा लगा लिया, या मान ले टाइम ही नहीं मिला, पर दे दूंगा शाम तक, थोड़ा सब्र तो रख, क्यों बेइज्जती करने पे तुल रही है। <clears throat> अच्छा एनटीपीसी का, सॉरी जीडी का नहीं, एनटीपीसी का एग्जाम था, हाँ सॉरी सर, मेरा भी 2 फरवरी को। राहुल ऑल द बेस्ट बेटा। बेटा रवि तेरा तो देखा ही नहीं मैंने, तेरा और अक्षी का दोनों का सेम टू सेम ही है आई थिंक, तूने वही भेजा है जो अक्षी ने भेजा है। <clears throat> 143 भी ऑप्शन में है। अच्छा 143 भी ऑप्शन में है, कहाँ है 143? तो बेटा 143 सीना, 143 आपका कैसे आंसर आ रहा है बेटा? सीना चौधरी पिंक सिटी से जो बालिका बोल रही है, आपका 143 कैसे आ रहा है बेटा? ऑप्शन में है तो सही, क्या आपका कोई दूसरा लॉजिक लग रहा है क्या? हो तो बता दो। <clears throat> द एंड्रॉइड बिल्कुल सी ऑप्शन यहां पर आपको नजर आ रहा है, देखिएगा यहां पर क्या लिख रहा है बेटा, टी ए और टी ए, तो यहां पर लिख रहा है बेटा टी ए टी ए को पापा लिखा जाता है, तो भैया पापा लिख दिया। यहां पर टी में से माइनस चार गए और इधर से माइनस चार गए, और ये सेकंड वाला जो वर्ड है वो एज इट इज यहां पे लिखा, सेकंड और फोर्थ वर्ड। <clears throat> ठीक है, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश Ashok, Ravi Kumar, H D movies point, doctor Komal बिल्कुल आ गए, धन्यवाद है आपका, बहुत अत्यधिक और बहुत बहुत खुशी की बात, बहुत अच्छा और बहुत बढ़िया बेटा। सीना चौधरी आप अपनी बुद्धिमत्ता का बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं, बहुत बढ़िया, और बहुत खुश रहें, आबाद रहें। <clears throat> देखिएगा बहुत धन्यवाद। वन फोर थ्री, एक सौ तिरालीस होता है बेटा वन फोर थ्री तो। <clears throat> काहे क्यों यार डीम डोला ने भगवान। तो बेटा टी ए एल और के टाक है ना, तो माइनस चार अपन करें तो बेटा यहाँ पी है, ए एज it is आ जाएगा, बारह में से चार चले जाएंगे तो एच और के एज it is आ जाएगा, पी ए एच के। यहाँ पर आपका आंसर आ रहा है पी ए एच के, यानी C option is the right option. बात समझ में आ रही है क्या? क्लियर है? सोनी का चार, okay, C option is the right option. Logic लगाते रहे। यहां क्या कह रहा है बेटा, आपसे कहा जा रहा है कि बेटा अगला जो है वो आंसर बताइएगा, अगला पद क्या होगा। फटाफट, ये तो आंसर आपको पता है और बिल्कुल सही आंसर होगा, डोंट वरी। एक और दो, तीन और दो, पांच और दो, सात और दो, नौ और दो, ग्यारह और दो, फटाफट तेरह, डी ऑप्शन। बहुत आसान सवाल था, यहां पर बड़ी बात नहीं है। और बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपन कूद जाते हैं, मैंने बता दिया। इनमें से आपको बताना है कि भिन्न कौन सा, फटाफट अलग कौन सा है, बीस, सोलह, इक्कीस, बारह, अलग कौन सा है। सर राकेश जाट का बर्थडे गया। अच्छा राकेश जाट का बर्थडे गया क्या अशोक? तो बुला उसको यार, पिछली बार तो मना नहीं था, कोचिंग में खाए थे, इस बार बोला। <clears throat> एक सौ तिरालीस का मतलब उल्लू होता है, उल्लू होता है, एक सौ तिरालीस का मतलब उल्लू होता है। ये क्या ऑप्शन है बेटा, ये कौन सी REASONING है कोमल? ए ए ए ए ए ए ए ए ए, ओके, सबका ए आ रहा है। ट्वेंटी, बीस, शाबाश बेटा। आर ट्वेंटी, पी का सोलह, एल का बारह, यू का इक्कीस, तो आर ट्वेंटी सही है। जो नंबर दे रखा है वो उसका सामने है। अगला प्रश्न यहां देखिएगा, यहां पर आपको क्या कह रहा है बेटा कि ये ऐसे कह रहा है कि जो अनुक्रम को पूरा करता हो वो बताइए। E D B A K J H S Q P N M, अगला पद क्या होगा? स्पीड पे काम करें फटाफट। बीस बच्चे लाए हुए और मात्र सात बच्चों ने लाइक किया है, गलत बात है बालकों, कोई बात नहीं, लाइक ठोके धीरे धीरे बच्चे बढ़ते जाएंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, पर कम से कम जो बीस आते हैं वो बीस तो लाइक ठोक दिया करो यार, बेइज्जती सी क्यों महसूस करवाते हो? Good afternoon Ankur, Ankur sir, Ankur sir आप भी थोड़ा शेयर कर दे, आपने शेयर नहीं किया इसलिए आज बच्चे कम है। आप शेयर कर देते हो, आपका शेड्यूल बड़ा बिजी चल रहा है, मुझे पता है, आपके कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारियां हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत कंधों से जिम्मेदारियां हटाकर अपनी उंगलियों पे लेकर आओ और मौसम बढ़ाओ। <clears throat> Rahul okay, Ravi Kumar love you, अच्छा लव you to भाई, लव you to.
वाह क्या मोहब्बत भरी क्लास चल रही है। इस क्लास का नाम सारा रीजनिंग की क्लास ना रख के मोहब्बत वाली क्लास कर दो, क्यों? यही काम है, हैं? <clears throat> बिल्कुल, thank you Ankur sir, love you too Ankur sir, love you too. खुश रहे, आबाद रहे। Abhinav, Abhinav okay, W V T S okay, Akshi Joshi शाबाश, ए ऑप्शन बेटा। ई पांच और छह ग्यारह, ग्यारह और छह सत्रह, सत्रह और छह कितने तेईस, तो W आ जा रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, W सब में। तो बेटा देखो वी वी वी, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बी ऑप्शन तो कट गया। अब जब बी आएगा तो वी आएगा तो वी आएगा भाई। अब देखो मेरे को ऐसा महसूस हो रहा है कि डी में चार और छह दस और छह सोलह, सोलह और छह बाईस, तो वी आएगा। तो भैया वी ये भी है, वी ये भी है, वी ये भी है। तीसरा अक्षर ही बता देगा आपको क्या है। चौथा अक्षर लास्ट वाला देख लो ना यार, एक और छह सात और छह तेरह, तेरह और सात कितने बीस, तो टी वाला कौन सा है, ये वाला। तो I think C option is the right option. C option है क्या? नहीं है, ए ऑप्शन होगा। <clears throat> देखते हैं, तेरह, तेरह और सात बीस हो गए, सॉरी बीस होगा तो बीस ही होगा ना। तेरह और छह, छह जुड़ रहे हैं, पांच और छह ग्यारह, अच्छा छह जुड़ रहे हैं, सही है सही है। सत्रह और छह उन्नीस, सही है, ए ऑप्शन सही है भैया, बहुत बढ़िया। कंफ्यूज कर दिया लाल रंग ने, ठीक है, बहुत अच्छी बात। बताइए किसने बोला आपको एक सौ तीन का मतलब? डॉक्टर कोमल गौर क्या बोल रही है भैया, हमें समझ में नहीं आ रहा। भैया हम कछु ना जानते, कछु कमेंट ना पढ़ रहे हम, बनाया बताइए किसने बोला। अच्छा मुझे किसने बोला, अरे यार कर दी ना जवानी वाली बात। दन गई दशा गई रे पड़ो डबोरो नाम और जा पोड़िया पर तोरण मारा रतन कंवर छो नाम। तो भैया इस वक्तव्य में बड़ी गहराइयां छुपी हुई है, और जब गहराइयां छुपी हुई है तो आप लोगों को नहीं पता। अगला क्वेश्चन आंखों के सामने आ गया है, कर दो तीतरी, कोई लेना देना नहीं है, बना दो मौसम। आंसर क्या आएगा फटाफट देखिए, आंसर क्या आएगा फटाफट बताइए। ऑप्शन कौन सा है? Doctor Komal good afternoon AD, good afternoon AD, AD का मतलब हे भगवान राम राम ही जाने। अभिनव देव बोल रहे हैं सर आपने मुझे जाना नहीं क्या? अरे मेरे भाई क्या बात करता है, क्यों नहीं जानूंगा भाई, भाई हो आप हमारे छोटे, कैसी बात करते हो। आंसर दीजिए, घटना घटाइए। चार सौ तिरसठ, चार सौ बावन, चार सौ उनतालीस, चार सौ चौबीस। अगर सीरीज थोड़ी नजदीक नजदीक चल रही है, मौसम पास पास का बन रहा है, तो मतलब जरूर कोई ना कोई अंतर वाला खेल है। फटाफट बताइए। मैं भाभी को बताऊंगी, ले भाभी से मिलने ही कौन देगा। <laughs> क्या बात है। अच्छा एडी मतलब अंकुर डागुर, वाह what what a technical नाम भाई, भाई रे बहुत बढ़िया, शाबाश Ankur Dagar, mister AD, वाह एडी, एडी जेडी, वाह।
धीरू रोए 413 आ रहा है, जान तो गए। अरे बिल्कुल क्यों नहीं जानूंगा अभिनव। ओके आंसर बताइए यार फटाफट आंसर बताइएगा, डिफरेंस क्या कहेगा। देखो भैया यहां पर अगर डिफरेंस लेंगे तीन में से दो जाएगा एक, और भाई साहब यहां पर ग्यारह का अंतर आ रहा है। I think मुझे तो सात और दो कितने का है, ग्यारह का है कितने का है भैया फटाफट बताओ। तीन में से दो जाएगा पैंतालीस से एक जाएगा, तो ग्यारह का अंतर है। अगला अंतर कितने का हो जाएगा फटाफट बताइए। नौ और बारह तीन तेरह का, तो चार सौ नौ इसका आंसर आएगा। डिफरेंस है आपका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन चार सौ सात होगा। फटाफट बताओ यार, <coughs> चार सौ सात या चार सौ नौ ए। आज की पार्टी जेडी सर के नाम। सभी लोग एक बार जोरदार ए, मैं कहूंगा आज हमारे जेडी सर ज्योग्राफी वाले सर का हैप्पी बर्थडे टू है, तो उनको विश कीजिएगा। और जेडी सर को हमारी तरफ से, Dagur's टीम की तरफ से और पूरे तबके की तरफ से, पूरे परगना की तरफ से, पूरे जिले की तरफ से, राजस्थान की तरफ से हैप्पी बर्थडे। आपका जीवन मंगलमय हो और जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। तो बस वही वाली बात है। तो आगे देखते रहिए, चार सौ सात इसका आंसर होगा बेटा, चार सौ सात फोर जीरो सेवन सही है सभी का? बिल्कुल रवि बहुत अच्छे बेटा, ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह, A option is the right option. ठीक है अगला देखो, छोटा छोटा प्रश्न है, यहां पर ऑप्शनों में गड़बड़ है पर आंसर में गड़बड़ नहीं है। ये ए ऑप्शन है बेटा, ध्यान दीजिएगा, this is A option, ये बी है, ये सी है और ये डी ऑप्शन है। आंसर बताइए क्या बोल रहा है कि जो ए बी की पत्नी के पति का भाई है, ए बी की पत्नी के पति का भाई है, सी और डी बी की बहनें हैं, ए का सी से क्या संबंध है? फटाफट सवाल यही बोल रहा है क्या, पहले तो देखने दीजिएगा। ए बी की पत्नी के पति का भाई है, सी और डी बी की बहन है, बिल्कुल सी और डी बी की बहन है, तो ए का सी से क्या संबंध है? फटाफट फटाफट आंसर बताइए। राकेश चौधरी राम राम भाई, Rakesh Chaudhary how are you feeling today, कैसे हो? अशोक बहुत अच्छे बेटा। अरे नहीं यार, अरे कैसी बात करता है अशोक, कहां पर कहां ताल कहां तलैया कहां समंदर का बासा, संगत छोड़ कुसंगत में ला गया उतरबा का सासा। समझ जाओ भैया। Thank you Rakesh, कैसा है? हैप्पी बर्थडे गया आपका। डॉक्टर कमल, हम खेल वही खेलते हैं जिसमें हम जीतते हैं, अब आपको क्या बताएं। बहुत अच्छे बेटा, शाबाश। महेंद्र सैनी बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। आंसर दीजिए क्या होगा आंसर। लक्ष्मी गौतम का ए था, राकेश चौधरी राम राम। देखो भैया ए बी की पत्नी जो ए है वो बी की पत्नी के पति का भाई है। वाओ, तो भैया बी ये है और बी की कोई ना कोई पत्नी है के पति यही है और पति का भाई कौन है भाई साहब? ए। तो भाई रे समझ रहे हो, यो बींद या लुगाई, यो बींद को भाई, और यो हो गयो देवर, और देवर या जेठ हो सकता है। मेहंदी लगा ले या भाभी तारा हाथा में ब्याह उतारा देवर को, समझ रहे हो ना, सीधी बात, नो बकवास। तो भाई यहां पर जो है अब क्या बोल रहे बेटा, सी और डी बी की बहनें हैं, बहुत अच्छी बात है। अब बेटा जो सी बी है और डी बी है वो बी की बहनें हैं, ननदे हो गई ननदे। तो ए का सी से क्या संबंध होगा? र भाई रे, ए का सी से भाई का संबंध होगा, ए ऑप्शन होगा, I think भाई होगा ए। बर्थडे जेडी का है ना, मेरे रूम पार्टनर रहे हो यार, ओके ओके ओके, बिल्कुल बिल्कुल जेडी सर का है, चिंता नहीं है भाई, साथ है, खुद ही मिलवा दोगे, बिल्कुल भाई, हाँ ये बात सही है, बहुत अच्छे ब्रदर ऑप्शन है। आगे आप क्वेश्चन को देखिएगा और ध्यान दीजिएगा। यहां क्या बोल रहा है बेटा, प्रिज्यूमनेशन में प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है, कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है? फटाफट आंसर आपके सामने आ चुका है और इसका आंसर आपको देना है भाई, टी I E R. तो बहुत अच्छी बात है, टी I E R भिड़ते ही देख लो भैया, P U M P pump, तो भैया P U M P pump भी देख लो, हो रहा है पंपोस, आप देख लीजिएगा यहां पर क्या कहना चाहता है। तो भैया रन भी रुइन भी है, तो आप फटाफट देखिए, शब्द आसान है, ज्यादा बेकार नहीं है। Manjeet Singh Yadav, good evening Manjeet, how are you feeling today? खुद ही ले आओगे, ठीक है भैया हम ही ले आएंगे। और बताओ क्या क्या लाना है? डॉक्टर कोमल सब कुछ ले आऊंगा, घबराओ मत हो बस। B okay, B answer pompous, Manjeet का भी, डॉक्टर कोमल, अभिनव का भी, शाबाश बेटा अभिनव, बहुत अच्छे। ओपी हमीरपुरा बहुत बढ़िया, महेंद्र भी ठीक है, B is the right answer. क्यों? क्योंकि बेटा यहां पर ओ है, यहां पर ओ है, यहां पर सिंगल ए की ओ है, डबल ओ होता तो एक आदमी दो दो जगह कैसे हो सकता है? एक आदमी दो दो जगह एक ही समय पर घटना कैसे घटा सकता है? नहीं ना, तो how can it be possible, because this is the wrong. और आपका सही आंसर ये जो गलत है एक्चुअल में वही सही है, समझ रहे हो? शाबाश। अगला ये देखो, लॉजिक की बात है, हो सकता है कि आप लोग लपक जाए। जो संबंध प्रतिष्ठा है, प्रतिष्ठा अनुशासन, ये पिक्चर हमारी जवानी में आई थी एक बार, मोहब्बतें करके, अमिताभ बच्चन बोलता है शाहरुख खान को, <clears throat> नियम कायदे कानून प्रतिष्ठा अनुशासन। तो जो प्रतिष्ठा का संबंध बदनामी से है, वही संबंध ख्याति का किससे होगा? ख्याति का किससे होगा? फटाफट बताइए। यशस्वी, श्रेष्ठता, अपकीर्ति, विद्वान, फटाफट बताएं। Akshi B, okay, H D movies B, इसमें सी आंसर है अपकीर्ति, बहुत अच्छे, अपकीर्ति होगा, शानदार आंसर, बहुत ही अपयस, सही बात है बेटा, अच्छी बात है, आते ही आंसर आ गया। ये देखिए यार सवाल, इसे देखिए आप, इसमें ऑप्शन गायब है। इसमें पहला ऑप्शन है केवल एक तर्क मजबूत है, दूसरा है केवल तर्क दो मजबूत है, है ना, तीसरा है दोनों ही मजबूत हैं, और चौथा है दोनों ही कमजोर हैं। तो इसमें क्या लिख रखा है कि कथन, क्या भारत को कोई सैनिक बल नहीं रखना चाहिए? नहीं, दुनिया के दूसरे देश अहिंसा में विश्वास नहीं रखते हैं। अच्छा हाँ, बहुत से भारतीय अहिंसा में विश्वास रखते हैं। तो बेटा इस जगह पर जो औचित्य होगा वो ये होगा कि न तो ये तर्क मजबूत है न ही यह तर्क मजबूत है, तो दोनों ही तर्क कमजोर है। ठीक है, क्या भारत को कोई सैनिक बल नहीं रखना चाहिए? भैया सैनिक बल तो रखना चाहिए, बिना सैनिक बल के कुछ भी नहीं। अहिंसा ठीक है लेकिन सैनिक बल रखना चाहिए। तो लास्ट का होगा यहाँ पर, लास्ट का कौन सा होगा जो दोनों ही तर्क क्या है कमजोर होंगे। आजकल इस प्रकार के जो क्वेश्चन है वो थोड़े ज्यादा आते हैं लॉजिकली थोड़े से, है ना। इन पर अपन आ, आगे चलकर बहुत बढ़िया काम करेंगे बेटा, ठीक है। सीना किसकी प्रिपरेशन कर रही हो आप? बहुत बढ़िया, शाबाश। हे देवता यहाँ पढ़ ले है, मतलब कछु ना करनो, किसकी प्रिपरेशन कर रही है देखना रो, पढ़ रही है लाली, बहुत बढ़िया। देखो आगे देखिएगा, ये अगले ऑप्शन में था, न तो तर्क एक और नहीं तर्क दो मजबूत है ना, ये सेकंड ऑप्शन में था, सेकंड पेज पर था, इनको पता नहीं था, मामला सेट हो गया। यहां देखो, यहां क्या कह रहा है बेटा, पहले तो आप लोग इसे आपस में देखिएगा। सवाल ये एक सेटिंग अरेंजमेंट का है, सॉरी सीटिंग अरेंजमेंट का, कि छह दोस्त ए बी सी डी ई तथा एफ एक बंद वृत्त में केंद्रानुभिक बैठे हैं। केंद्रानुभिक का मतलब होता है कि भैया कोई वृत्त है जिसके सेंटर की तरफ मुंह करके बैठे हैं, ठीक है। फिर बोला कि ई डी के बाईं तरफ है, ई डी के बाईं तरफ है, तो सबसे पहले अगर मैं डी को बोलूं तो बेटा ई कहां आ जाएगा, डी के बाईं तरफ आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा, ई डी के बाईं तरफ है। अब अगर मुझे आगे खोजना होगा तो बेटा मुझे क्या चाहिए, या तो सी ए व तथा ए के मध्य, लाइन मुझे दोबारा पढ़नी पड़ेगी, यह मामला गड़बड़ है, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, ई डी के बाईं तरफ सी ए व बी के मध्य ना, यहां आएगा सी ए व बी के मध्य है। और आगे क्या कह रहा है भाई, एफ ई व ए के मध्य है, एफ ई व ए के मध्य है, तो एफ जो होगा वो ई और एफ के मध्य होगा, तो ई ये रहा, एफ ये रहा, तो बेटा ए फॉर एप्पल यहां आ जाएगा। कितने आदमी हो गए, एक दो तीन चार पांच और छह। आगे क्या बोल रहा है बेटा, सी ए व बी के बीच में है, तो ए व बी के बीच में हो जाएगा कौन सी। तो सवाल अपने सामने ये हो चुका। अब आपके सामने क्वेश्चन मैंने लिख रहा है, पहला प्रश्न क्या बोल रहा है कि सी के बाईं ओर कौन बैठा है, सी के जस्ट बाईं ओर कौन बैठा है, तो सी के जस्ट बाईं ओर कौन बैठेगा बेटा, फटाफट बताओ आराम से तसल्ली से।
ठीक है, सी के बाईं ओर कौन बैठा है? ठीक है बेटा, तो आंसर आप दीजिएगा सी के बाईं ओर कौन बैठा है। तो अगर मैं पीछे जाऊं तो सी के बाईं ओर कौन बैठा है बेटा? बी बैठा है। तो बेटा अपना ये जो आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, डी ऑप्शन। क्या मैं समझा पाया? क्या मैं समझा पाया इनको बैठाने का तरीका? अगले कॉन्सेप्ट की तरफ जाए, ई किनके मध्य बैठा है? जो ई है वो किनके मध्य बैठा है? तो बेटा ई एफ और डी के मध्य बैठा है। ई एफ और डी के मध्य बैठा है, तो ऑप्शन में क्या आ जाएगा? एफ और डी के मध्य। तो पहला ऑप्शन ये हो जाएगा कि ई जो है वो एफ तथा किसके मध्य बैठा है? डी के मध्य बैठा है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? Sunil Kumar Sharma, love you for long time, I meet you 2015 in Tonk Phatak, sir miss you. Okay Sunil Kumar Sharma, कैसे हो सुनील? 2015 में आप मुझसे टोंक फाटक मिले थे, थैंक यू। कहीं पढ़े थे क्या बेटा किसी कोचिंग में या मेरे प्यारे भाई वैसे ही? ठीक है, देखो अगला ध्यान दीजिएगा, यहां क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र बिल्लियों, पालतू जानवरों, कुत्तों के मध्य दर्शाता है? तो बेटा इसका पहला ऑप्शन मैं दिखा रहा हूं आप लोगों को, पहला ऑप्शन ये रहा। अच्छा दूसरा ऑप्शन मैं आपको दिखाऊं तो बेटा दूसरा ऑप्शन ये रहा, और तीसरा ऑप्शन अपने पास है तो बाबू रे तीसरा ऑप्शन ये रहा, और चौथा ऑप्शन अगर मैं दिखाऊं तो बाबू ये रहा। अब आप मुझे आंसर बताइएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा चित्र, चित्र मैंने बना दिया है, बिल्लियों, पालतू जानवरों व कुत्तों के मध्य संबंध को दर्शाता है। बिल्लियों, पालतू जानवरों व कुत्तों के मध्य संबंध को दर्शाता है। Please give me the right answer between together. शाबाश अभिनव, ओके। समर्पण में ओके राहुल, राहुल ओके समर्पण में। अच्छा राहुल आप समर्पण में पढ़े हो, बहुत अच्छे। अरे भाई रे, वो जमाने अलग थे, मैंने बोला ना, वो दिन अलग थे, वो ख्वाब अलग थे, वो मोहब्बतें अलग हुआ करती थी। और 2015 में मेरे पास पढ़ते थे तो वही जीडी का माहौल होगा, और वही जीडी का माहौल वापस हम बनाने को जा रहे हैं। एसएससी जीडी की वैकेंसीज आउट हो गई है, आई थिंक मार्च में, 25 मार्च से, पता नहीं कौन सी तारीख से, मैंने ढंग से नहीं देखा। आपके ऑनलाइन फॉर्म होंगे, और जो लोग वर्दी के प्यारे हैं, जिन्हें वर्दी चाहिए और बिल्कुल देश की सेवा का जुनून रखते हो, तो प्लीज एसएससी जीडी की आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। सिलेबस ज्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा सिलेबस है। आप में बस तो आपका थोड़ा फिजिकल सही होना चाहिए, आपकी दौड़ ठीक होनी चाहिए, और वो तो आप तैयार हैं ही हैं। ठीक है बेटा, शाबाश। Gyan Prakash, doctor Komal Gaur, okay, Seena Chaudhary, pink city. तो बेटा आंसर क्या आ रहा है इसमें? सी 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 सी, शाबाश, C is the right answer. पालतू जानवर बीच वाला है, कुछ बिल्लियां होती है और कुछ कुत्ते होते हैं, क्योंकि बिल्लियां जंगली भी हो सकती हैं, कुत्ते भी जंगली हो सकती है। बिल्कुल सुनील, बिल्कुल मैं समझ गया बेटा, 2015 का नाम लेता ही। Rahul okay, thank you Rahul. हाँ बिल्कुल चौरासी सौ धीरू रहे, पोस्ट कम नहीं है ये, अगर देखा जाए तो पोस्ट कम नहीं होती बेटा एसएससी जीडी की।
2018 जीडी का रिजल्ट आया, उसमें क्या सिस्टम है बेटा? रिजल्ट आ गया है, आपके कई भाई बहन सिलेक्ट हो गए जो मैंने पढ़ाए थे, बहुत अच्छे, मतलब बहुत रिजल्ट आया है। बिल्कुल सर स्टडी कैफे में लाइव पढ़ा हुआ हूं। ओके बिल्कुल, हाँ एच डी मूवीज पॉइंट मुझे पता है आप लोग पढ़ते थे। राजस्थान पुलिस का अभी नहीं आएगा बेटा, अभी टाइम लगेगा उसमें, राजस्थान पुलिस वाले रिजल्ट में टाइम लगेगा। देखो एक दर्पण में देखने पर घड़ी की सुइयां दो तीस दर्शाती हैं। एक दर्पण में देखने पर घड़ी की सुइयां कितना दर्शाती है? दो तीस। तो वास्तविक समय क्या हुआ है? अगर किसी घड़ी को मिरर में देखा जाए <clears throat> ठीक है, तो दो बजकर तीस मिनट दिखाती है। जीडी क्लासेस अपन रेगुलर नया बैच स्टार्ट करने जा रहा हूं दोस्तों मैं, और आप लोगों को मैं सूचना दे दूंगा, टेंशन मत लीजिएगा। उसका नाम था या नहीं कैसे पता चलेगा किसका है वह? क्या किसका है बेटा? राकेश चौधरी, मैं समझा नहीं बेटा। छह तीस, तीन तीस, नौ तीस, छह दस, फटाफट बताएं आंसर बताएं। नौ तीस, शाबाश मंजीत, बहुत अच्छे बेटा, याद है आपको, मतलब बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा आपने <clears throat> काम किया है, बहुत बढ़िया। सी नौ तीस। देखो बेटा क्या होता है, कभी भी ध्यान दीजिएगा, अगर हम किसी घड़ी के टाइम को, ठीक है ना, अगर हम दर्पण में देखते हैं तो बेटा दो चीजें, या तो घड़ी के टाइम को दर्पण में देखें या दर्पण वाले टाइम को घड़ी में देखा जाए, तो दोस्तों वो एक दूसरे का हमेशा क्या होता है, उल्टा। अच्छा उल्टे का मतलब ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि जैसे कि ये आदमी हमने बना दिया ऐसे, तो उल्टे का मतलब ऐसा नहीं है कि तुम मुर्गे के जैसे इसको उल्टा लटका दो, ना मुन्ना ना। उल्टे का मतलब होता है बेटा लेफ्ट हिस्सा राइट होता है, राइट हिस्सा कहां दिखाई देता है, लेफ्ट में दिखाई देता है। जब टाइमिंग की बात होती है, ठीक है, तो बेटा कोई भी ऐसा समय ध्यान दीजिएगा, कोई भी समय जिसमें बारह बजकर कुछ भी मिनट हो रहे हो, एक्स वाई जेड, तो उसके टाइम को ज्ञात करने के लिए तेईस साठ में से घटाया जाता है। जैसे आपको बोला जाए कि भैया किसी घड़ी में बारह बजकर दस मिनट हुए हो तो दर्पण में क्या टाइम होगा, तो बेटा तेईस साठ में से घटाएंगे तो इधर पचास आ जाएगा, इधर ग्यारह, तो ग्यारह पचास। ये स्पेशली बारह बजे के टाइम के लिए। लेकिन जब कोई टाइम बारह से, सॉरी बारह बजे के टाइम के लिए जब कोई टाइम बारह से अलग हो, बारह के अलावा हो, तो बेटा उसे हमेशा किसमें से घटाया जाएगा, तेईस साठ में से। तो अपन ने इसको घटा दिया, उसे हमेशा घटाया जाएगा ग्यारह साठ में से दूसरे वाले को। जैसे यहां पर क्या बता रहा है कि बेटा दो बजकर तीस मिनट दिखाई दे रहे हैं, तो दो बजकर तीस मिनट यहां दिखाई दे रहा है, तो यहां पर तीस हो जाएगा, यहां पर नौ, तो नौ बजकर तीस मिनट आपका सही आंसर होगा, ध्यान दीजिएगा। तो ये तेईस साठ और ग्यारह साठ वाला कॉन्सेप्ट है, थोड़ा ध्यान देना बेटा, ठीक है। तो मौसम ऐसे ही बनेगा, घटना ऐसे घटेगी।
शकल तो उल्टी ना दिखती सरजी। अच्छा सही बात है बेटा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शाबाश। अगला सवाल देखिए बेटा, इस सवाल को गौर से और इस सवाल का आंसर मुझे बताने की कोशिश कीजिएगा कि मनीष का स्थान परीक्षा उत्तीर्ण करने वालों में ऊपर से सोलहवां तथा नीचे से उनतीसवां रहा। छह विद्यार्थियों ने परीक्षा नहीं दी और पांच अनुत्तीर्ण रहे। कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे? How many students in the class? भाई रे जब उल्टा ही दिखना लगेगा ना तो न जाने क्या क्या उल्टा दिखेगा मेरे लाल मेरे पीड़ो। राम राम दिलीप, खुश रहे, आबाद रहे, बर्बाद करते रहे, मौसम बनाते रहे, भगवान तुम्हारा भला करे, हे प्रभु। अभिनव देव का आंसर आ रहा है पचास। ठीक है बेटा, बहुत अच्छी बात है, पचास आना चाहिए आपका भी। पचपन आंसर आ रहा है रवि का, कविता का। देखो क्या हो रहा है बेटा, मनीष का स्थान परीक्षा उत्तीर्ण करने वालों में, मतलब परीक्षा में भाग न जाने कितने लिए, पर जो पास हुए ना पास, वो कुल कितने हैं, तो इसका ऊपर से तो सोलवा, यानी लेफ्ट से मैं मान लेता हूं सोलवा और राइट से मान लेता हूं उनतीसवां, दोनों को जोड़ूंगा पंद्रह और ये दो और एक तीन और चार माइनस एक, तो बेटा चौवालीस जो बच्चे थे वो तो पास हुए, चौवालीस बच्चे पास हुए और छह परीक्षा में नहीं थे, छह भाई साहब कहीं ना कहीं मिलने चले गए, तो टोटल पचास, और जो पांच अनुत्तीर्ण रहे, पांच फेल हो गए, तो बेटा टोटल पचपन। एडमिशन तो पचपन का लिया था ना, तो भैया आपका आंसर पिचपन, आपका आंसर क्या हो जाएगा पिचपन। Thank you Ravi, okay okay okay, thank you. देखिएगा नीचे दी गई आकृति में कितने त्रिभुज है, तो बेटा आकृति मैं बना रहा हूं, घबराने की आवश्यकता नहीं है, और त्रिभुज हम बताएंगे। अरे कोड गए हो, देखो समझना, इसमें आपको बताना how many triangles between together, इसमें कितने ट्रायंगल्स आपको नजर आ रहे हैं, एक बार प्लीज एक बार बताइएगा और मौसम बन जाएगा। फटाफट आंसर बताएं। ग्यारह दस छह बारह, कितना आंसर होगा?
ग्यारह, ओके, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा उदाहरण, पढ़ाई करने का बहुत अच्छा उदाहरण है। आप लोगों को सीना चौधरी से सीखना चाहिए। एक्चुअल में पढ़ाई के प्रति कितनी सीरियस है, कितनी गंभीर है, ये सभी बच्चों को मैं चाहता हूं कि आपको सीना चौधरी पिंक सिटी से सीखना चाहिए कि ये बच्ची कितनी कितनी डेडिकेटेड है अपनी पढ़ाई के लिए। मतलब इन्हें पता है कि इन्हें करना क्या है। बहुत अच्छी मेहनत कर रही है बच्ची और तारीफ काबिल है, बहुत सिंसियर बच्ची है, जैसा कि आपको इनके कमेंट से भी नजर आता है, fully dedicated for the studies. Thank you बेटा, आप जैसे बच्चे, आप जैसे स्टूडेंट्स को पाकर हम, हमारा जीवन धन्य हो गया। बहुत बढ़िया बेटा, शाबाश। बारह बारह बारह, ओके, बारह देखते हैं, बारह है कि नहीं है देखा जाए तो बेटा मैं कई बार बोलता हूं कि जब भी कोई आकृति समझ में नहीं आए तो उसका पोस्टमार्टम कर देते हैं। क्या कर देते हैं? पोस्टमार्टम, ठीक है। तो बेटा इस आकृति का अगर मैं पोस्टमार्टम करूंगा तो सबसे पहले मुझे एक ये वाली आकृति मिलेगी जो मैंने यहां पर देखी हुई है, देखो ये रहा, ठीक है। तो एक और दो, टोटल कितने ट्रायंगल होंगे? तीन, आपको याद आ रहा है, ठीक है। दूसरी आकृति आपको फिर दिखाई देगी, ये वाली देखो, ये वाली देखो, ये वाली, ठीक है। तो इसमें भी एक और दो तीन, तो एक और दो तीन मैं यहां पर दिखा सकता हूं। तीसरी आकृति आपको यहां पर दिखाई देगी पूरी वाली, देखो ये बड़ा वाला है ना बेटा। तो बेटा ये बड़ा वाला भी तीन है पूरा कंप्लीट। तो बेटा एक और दो तीन, तो तीन तिया नौ तो अपने पास आ चुका। नौ के बाद में बेटा यहां पर आपको क्या मिलेगा, एक दसवें नंबर का ट्रायंगल मिलेगा जो अकेला बैठा हुआ है बिल्कुल चुपचाप <laughs> है ना। तो बेटा अकेला चुपचाप ये रहा, देखो दसवें नंबर का ट्रायंगल ये रहा है ना। नौ के बाद दस, दस के बाद में बेटा क्या हुआ, इस ट्रायंगल को एक सीधी लाइन खींच रही है यूं, एक बड़े हिस्से में ये बांटा रहा है, एक बड़े हिस्से में ये बांट रहा है, तो ग्यारह और बारह, तो देर आर ट्वेल्व ट्रायंगल्स, ठीक है। यहां देखेंगे तो बेटा तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, और बड़ा वाला तीन तिया नौ, नौ के बाद दस, दस के बाद ये पूरा, ये पूरा कंप्लीट ग्यारह और ये कंप्लीट टोटल बारह। तो यहां पर टोटल जो ट्रायंगल्स होंगे वो होंगे बारह। बात समझ में आई कि नहीं आई? सीना चौधरी तारीफ कर रहे हो क्या बेइज्जती? अरे बेटा हे प्रभु, हे भगवान, राम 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 राम, ऊपर वाला बचा। लाली हम कौन होते हैं बेइज्जती करने वाले ना बेटा, तारीफ ही है बेटा, आप पढ़ती है, लगातार पढ़ रही है, बहुत अच्छा डेडिकेशन है आप में, और आप बिल्कुल आपके कमेंट से पता चलता है कि आप फुल्ली लोडेड है और बहुत अच्छा पढ़ रही है। आप बस ऐसे पढ़ती रहे, भगवान भला करे। गुरुदेव कैसे सुस गए, क्या बोल रहा है ये भीम सिंह रुंडल, क्या हुआ भाई? सर राधे राधे, राधे राधे लाला। सीना अब तो समझ जाबेन।
ओके ग्यारह ही दिख रहा है, कोई बात नहीं बेटा, कभी कभार क्या फुल्ली डेडिकेशन भी हल्के में हो जाता है ना, तो कोई बात नहीं, बारह है, मैंने समझा दिए। आगे देखिए, आपस में किन दो चिन्हों को बदलने पर मौसम बनेगा? तो बेटा फटाफट देखिएगा, आपस में किन दो चिन्हों को बदलने पर इसका मौसम बदल सकता है। माइनस भाग प्लस माइनस प्लस तथा दूसरा ऑप्शन क्या है गुरु जी? गुणा। तो बेटा प्लस तथा गुणा है ये ना, फटाफट बताएं। Good afternoon Radheshyam Verma ji, good afternoon, कैसे हैं आप? रचना चौधरी टेंशन ना ले, हम है ना आपके साथ। राकेश चौधरी, ये रचना कौन है बेटा? किसे कमेंट करता करता कहां करता करता कहां फेंक रहा है लाला? जय बालाजी की पूर्ण सिंह वर्मा। हरीश बेटा सत्ताईस, सत्ताईस से सुबह आठ बजे। हरीश मीणा बोल दिया बेटा सत्ताईस से मॉर्निंग में आठ बजे। क्लियर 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 आंसर दें यार, क्या कहना चाहता है। लास्ट का I think D option होगा, माइनस की जगह भाग और भाग की जगह माइनस, राइट है रवि कुमार, शाबाश। तो D is the right option I think. तीस डिवाइडेड बाई छह माइनस बाई चार प्लस के दो गुणा में तीन बराबर सात। देखो भाई क्या कह रहा है, ये हो गया भैया छह पंजे तीस, पांच यहां से आ गया पांच बार, ठीक है, दो तिया छह, छह से छह कट गया और मामला गंभीर है। मुद्रा ऐसी होगी क्या? सही है क्या भाई? सही है डी ऑप्शन बिल्कुल। भीम सिंह रुंडल मैदान में, बिल्कुल अच्छे बेटा। राम राम भाई अशोक सोलंकी, कैसे आप भैया? सही जमाया है क्या? देख लीजिएगा। माइनस तथा भाग को आपस में बदलकर घटना घटाइएगा, तो तीस भाग छह और इसकी जगह माइनस चार है बेटा, ये है ना चार, चार प्लस का दो, अब हो गया सही मामला। चिल्ड कर दो, सात हो जाएगा। शाबाश शाबाश। तो जय भीम भाई, पूर्ण सिंह वर्मा जय भीम, कैसे आप? तो भैया यहां पर जो है वो डी ऑप्शन आ रहा है, आपको सारी चीजें पता है, घटना घट गई है, कैलकुलेशन हो गई है। Good evening Jagmal, good evening Jagmal, कैसे होगा? ठीक है ठीक है, पांच की जगह चार होगा बेटा, कर लिया मैंने। अगला क्वेश्चन देखेंगे। एक पासे की दो विपरीत सतह दी गई है, तो बेटा पासा क्या कह रहा है देखिएगा।
तो सतह तीन के विपरीत क्या आएगा? सतह तीन के विपरीत क्या आएगा? यहां से आपको बताना है सतह तीन के विपरीत क्या आएगा। फटाफट फटाफट। बिल्कुल अशोक, बिल्कुल जरूरी है। राकेश कुमार सैनी नमस्कार, राम राम मेरे प्यारे भाई, और बिल्कुल आंसर बता दीजिएगा। दो आएगा, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। मैंने जब पासा पढ़ाया था तो आपको पता है ना, सारणी बनाकर करते कॉमन अंक के विपरीत हमेशा वो फलक होती है जो दिखाई नहीं दे रहा। तो दो आपका आंसर होगा, two is the right answer. शाबाश सीना, यामिनी वैष्णव, जीतू मीणा, हरीश, मंजीत सिंह, रवि कुमार, महेंद्र सेन, राहुल, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बेटा, आंसर बहुत प्यारे दे रहे हैं। और वो लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। हे प्रभु, लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, इसमें लुप्त संख्या कौन सी है? मुझे इसका क्वेश्चन आपको बताना होगा और लुप्त संख्या मैं आप लोगों के सामने दे रहा हूं, सवाल मैं आप लोगों के बता रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। पहला सवाल ये कह रहा है कि भैया यहां तो है, सॉरी ये लो, ये है ऐसे पग एक आठ सत्ताईस, और दूसरा सवाल मैं यहां लिख रहा हूं आप लोगों के सामने चौसठ एक सौ पच्चीस दो सौ सोलह, और तीसरा सवाल मैं आपके सामने यहां पे लिखने की कोशिश कर रहा हूं तीन सौ तिरालीस क्वेश्चन मार्क और सात सौ उनतीस। फटाफट बताइए। Technical TR, okay. Asha Sharma दो, इसका आंसर बताइए बेटा जो मैंने किया है। ओपी हमीरपुरा सी ऑप्शन, शाबाश, बहुत अच्छे। हाँ रवि <laughs> बिल्कुल सही कह रहा है, कोई बात नहीं अशोक, आप दवाई लें आराम से, तसल्ली से। मेरे नंबर बेटा मैं फिलहाल दे नहीं पाऊंगा आपको, सारी चीजें पता है प्लेटफॉर्म पे, आप समझ रहे हैं, और किसी तरीके से कोशिश कीजिएगा, मैं आपको दूंगा। नंबर भी क्या है, नंबर का क्या है, आठ का क्यूब, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है बेटा, बहुत अच्छी बात बेटा। एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब, पांच का क्यूब, छह का क्यूब, सात का क्यूब, आठ का क्यूब हो जाएगा पांच सौ बारह। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, डायरेक्शन का क्वेश्चन है, लपेट दो साले को, खींच दो मीटर इसका, बढ़ जाओ शक्ति कपूर। ये तुम्हारे सामने भीख मांगना चाहिए, बोलना चाहिए मुझे भगवान के लिए छोड़ दो, हाँ मुझे भगवान के लिए छोड़ दो। तो बेटा इस सवाल को छोड़ दो भगवान के लिए, लपेट दो, बढ़ा दो मौसम इसका, खेच दो मीटर। वाह भाई, क्यूब मेरे को तो आता ही नहीं, आठ गुणा आठ गुणा आठ है, आठ का स्वर, हाँ भाई आठ का स्क्वायर, समझ गए। इसका आंसर बता दीजिएगा फटाफट, क्या कहना चाहता है भैया। प्रसाद उत्तर की ओर दस किलोमीटर जाता है तो भैया खंदा दो, कौन सी बड़ी बात है, ये लो उत्तर की ओर दस किलोमीटर जाता है। इसके बाद वह पूरब की ओर बीस किलोमीटर जाता है तो लो भैया खंदा दिया, पूरब की ओर बीस किलोमीटर। फिर दक्षिण में मुड़ता है दस किलोमीटर जाता है, खींच दिया दस किलोमीटर चला गया जाता है। अंत में पश्चिम की ओर सात किलोमीटर जाता है तो पश्चिम की ओर कितना किलोमीटर जाता है, सात। कितना बच गया दोस्तों, ये बीस था तो सीधी सी बात है सात जाता है तो कितना बच जाएगा, तेरह किलोमीटर। तो बेटा तेरह kilometre is the right answer. आपको बात समझ में आ रही है, बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं, घटना आप लोगों की घट रही है, तीतरी कर देंगे बेटा। यह क्या कह रहा है सवाल पर बवाल, क्या कहना चाहता है, बहाव नदी और स्थिर, है ना, बहाव नदी और स्थिर कहने का मतलब है नदी में क्या होता है बहाव, तो इनमें से स्थिर क्या होता है, वर्षा होती है, नहर होती है, सरिता होती है, तालाब होती है। फटाफट बताओ। वैसे भी चेक तो करते नहीं और फोन लगता नहीं है। प्रभु है कोमल, कैसी बातें करती हो, क्यों बेइज्जती करती है सबके सामने है। तेरा सभी का टाइपिंग मिस्टेक, तेरा सभी का टाइपिंग मिस्टेक, तेरा कहाँ है भाई, सही है। तालाब, ए तालाब, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे, मतलब आंसर कितने आसान आते हैं तो यूं फटाफट आता है। बिल्कुल भैया, तालाब अपनी स्थिरता के लिए जाना जाता है। और this is the next question between together. फटाफट बता दो भैया किसका संबंध किससे क्या होगा, आंसर आना चाहिए फटाफट, चिल्ड हो जाओ। बहुत अच्छे बहुत अच्छे, फटाफट, स्पीड स्पीड भैया स्पीड। अच्छा तीन किलोमीटर होगा सर, तेरह बज गो। अच्छा शुरुआती बिंदु से अब कितनी दूरी पर है, तो तेरह ही तो दूरी पर है यार, कौन है कहीं बीस है, बीस में सात चला है ना, सात किलोमीटर, तो तेरह और सात बीस, यही तो है। नालायक को क्यों डराते हो? बिल्कुल क्वेश्चन बताइए फटाफट।
कोमल की कहां बेइज्जती कर दी मैंने बेटा? अरे कोमल क्वेश्चन नहीं भेजती, कोमल ने मैसेज किया था कि भैया एक बार फ्री हो जाए तो मुझसे बात कर लीजिएगा। Then मैं भूल गया, मैं देखा नहीं, फिर मेरे दिमाग से निकल गया और बस फिर चलता रहा, फिर मैं बात नहीं कर पाया। मैं माफी चाहूंगा। आपकी क्लास आज से ही हुई क्या? नहीं बेटा, रोज चल रहा है। ए ए ए ए ए ए ए ए ए, ठीक है, ए ही होगा, तुम कह रहे हो तो। भैया प्लस एक प्लस एक प्लस एक, तो भैया डी और क्यू, D Q D Q D Q O P, sorry D और पी, तो डी पी ये रहा, ये रहा, ये रहा, D P A option is the right option. अगला क्वेश्चन, इसे देखो, कतई जहर मौसम बन जाएगा, कतई पूरो पूरो। हे लपका दे लाला, लपका दो। अरे मैं सब दे दूंगा जवाब आप बेटा, अभी हालात खराब है, अभी टाइम है नहीं। यहाँ ये चौबीस है यार, है ना, तभी मैं देखूं क्या कह रहा है। यहाँ चौबीस है बेटा, ये चौबीस साठ, चौबीस साठ दो सौ दस। Then what is the next terminology? ये ट्वेंटी फोर रेशो सिक्सटी और ये दो सौ दस, एंड what about this. चलो धनाराम कासवान, बिल्कुल नमस्कार भैया, बीकानेर से खम्मागणी नमस्कार, खुश रहें, आबाद रहें। अशोक सोलंकी कोई ना बेटा, आ जाओ ऑफलाइन क्लास चल रही है बढ़िया धड़ाके के साथ, मौसम भंडारे के साथ। यहां क्या है बेटा, यहां थोड़ा सा लॉजिक है। यहां हमने क्या किया है, तीन का क्यूब माइनस तीन किया है, यानी सत्ताईस में से तीन किया है तो बेटा चौबीस आया है। यहां क्या होगा बेटा, जो चार का क्यूब है माइनस चार हो जाएगा, चौसठ में से चार जाएगा, साठ आ जाएगा। यहाँ क्या होगा बेटा, छह का क्यूब माइनस के छह किया है, दो सौ सोलह में से छह गए, दो सौ दस आया। आगे सात का क्यूब माइनस सात, तो तीन सौ तिरालीस में से आपको सात घटा देना है, तो तीन सौ छत्तीस I think your answer, तो three three six is your answer. बात समझ में आई या नहीं आई? बात समझ में आई या नहीं आई? ठीक है, तो आशा करता हूं चीजें आप लोगों को समझ में आ रही हैं और यहां पर जो कॉन्सेप्ट मैंने बताया वो आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। जितनी संख्या का क्यूब कर रहे हैं उसी संख्या में। कहाँ है सर कोचिंग आपकी? बेटा ये कोचिंग अपनी अभी Dagur's कोचिंग पे हब है, गोपालपुरा बाईपास पे, जेपी अंडरपास से पहले मेन रोड पे आपको दिख जाएगी और वहां पे आपको सारी मुलाकातें हो जाएंगी। तो दोस्तों कैसी रही आज की क्लास, थोड़ा शेयर कर दिया करें, आए जब थोड़ा लाइक ठोक दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़ने की कोशिश करें।
और पूरी मेहनत के साथ आप लोगों के साथ में पूरी टीम जुड़ चुकी है, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी दोनों, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आप आइए, ऑफलाइन पढ़िए, ऑनलाइन प्रैक्टिस कीजिए, सारी घटना पर साथ के साथ घटाएंगे। तो बेटा तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, और सभी को गणतंत्र दिवस की अग्रिम शुभकामनाएं। Love you too, thank you very much, जय राम जी की। कल फिर मुलाकात होगी, ठीक है। Thank you बेटा, thank you. <coughs>